जनपर संबल के जनदोस्ती में हर वज की बाती इस वज भी एके हेल्पिंग सोसाइटी ने मकड संक्रानती को पुलक्ष में छेतर के संबल तिराहे पर यातयात पुलिस के सयोग से निशुल के हेलमेट एबम निशुल के रिफ्लेक्टर अबियान चुराया जिसमें वहां से बुजनने वाली दो पैयां वहां चालर जिन्होंने हेलमेट नहीं लगाया हुआ था उन्हें निशल का लोकडाल करते हैं पर उनकी सोसाइटी ने अगर उनकी इस चोटी से पहल से किसी की जान बद सके तो इससे बड़ा दान कोई नहीं है कारिकरम का उद्गाटन यात्यात प्रभारी अनुज मलिक ने फीता काट कर किया कारिकरम में सो लोगों को हेलमेट का वितरण किया गया और लगबक पचास वहनों पर रिफलेक्टर लगाए गए जब भी टूविलर वहान पर चलना है तो हेलमेट लगा के चलना है इसी के मद्दे नजर जो वहवासाइक वहान है टैक्टर टोलियन में हम निशुल्क रिफलेक्टर लगवार हैं जिससे कोरे में दुरगटना ही कम हो सके और यात्यात सुचार रूप से चलता रहे अपनी एवम सोसाइटी के सभी सदस्यों के ओर से आप सभी देशवासियों को मगर संकरानती के पावन अफसर की हार देख शुब कामनाय देना चाहूँगा साथी बताना चाहूँगा आज मगर संकरानती के शुब अफसर पर अन्ने लोग दाल, चावल वा अन्ने वस्तुओं का वितरन करते हैं पर हमनारी सोसाइटी ने इस चुटूटती हुए ठंड एवं कोरे को मद्दे नजर रखते हुए आज संबल यातायाद पुलिस के सयोग से निशुल्क रिफ्लेक्टर एवं निशुल्क हेलमेट का वितरन कराया है जिसमें 100 लोगों को निशुल्क रिफ्लेक्टर एवं 100 वाहनों पर सब्था को हेलमेट का हमने वितरन करा है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि जीवन सुरक्षा स्दक्षा जीवन रक्षा तो आज इसी को मद्द्न नजर रखते हुए हमने ये कारेक्राम करवाया है ये भावनाएक कैसे जागत हुए आपके अंदर देखिए पिछले साल भी हमने ये करवाया था रक्षा बंदन वाले अफसर पर क्योंकि रक्षा बंदन के पावन अफसर पर ये माना जाता है कि भाई बहन मोटर साइकलों से अन्य दूसरे शेरों में जाते हैं तो ऐसे में भाई बहन आगे वाले जो होता है उसने तो हिलमेंट लगा रहा होता है पर पीछे जो महिलाए बेटी होती है बहरे नहीं रखाया होता है तुप पिछली बार हमने बहनों और महिलाव के लिए इक करा था और इस पर हमने सभी को मद्द नजर रखते हुए सबी के लिए एनमेट वितरंग का कारेकरम रखा है